हेलो फ्रेंड्स, ये नहीं हो सकता कि आपके पास WhatsApp नहीं है। अगर आपके पास WhatsApp है तो आप जरूर यूज करते हैं और हम लोग WhatsApp यूज करते हैं, लेकिन WhatsApp के अंदर कुछ privacy चेकिंग है जो चेक हमें जरूर करना चाहिए। ये सब चीज हम ध्यान नहीं देते, तो इस वीडियो का आप जरूर आपको देखना चाहिए। और WhatsApp हाल ही में एक फीचर अपडेट किया है और फीचर आपको आपके WhatsApp के अंदर मिल जाएगा। अगर नहीं मिला तो प्लीज आपके WhatsApp जो है गूगल प्ले स्टोर पर जाके आपके WhatsApp update कर लीजिए, उसके बाद आपके WhatsApp के अंदर आपको मिल जाएगा। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको आपके WhatsApp के अंदर क्या चेक करना चाहिए और कौन सा फीचर ऐसा फीचर है जो आपके WhatsApp को सेफ रखेगा। तो फ्रेंड्स, पहले ही आपको चले जाना है आपकी जो WhatsApp की सेटिंग है, तो इसके लिए आपको पहले ऊपर दिखाई देगा three dot, just three dot को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको दिखाई देगा सेटिंग, जस्ट सेटिंग को आपको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा अकाउंट के नीचे दिखाई देगा privacy, जस्ट privacy को आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया फीचर्स या फिर अपडेट बोल सकते हैं आप आपके WhatsApp के अंदर, या फिर अगर नहीं मिला आपको तो आप WhatsApp को अपडेट कर लीजिए प्ले स्टोर से, तब आपको मिल जाएगा ये फीचर। तो ये फीचर क्या है, Privacy checkup. आप देख सकते हैं यहाँ पर Privacy checkup लिखा हुआ है। तो इसको आपको क्या करना है, जस्ट क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने दिखाई देगा योर privacy मैटर्स। अब इसके अंदर ध्यान से देखना क्या-क्या चीजें हैं और आपको क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए। तो पहले आप देख सकते हैं choose who can contact you, तो जस्ट उसको आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आने के बाद देख सकते हैं आप choose who can contact you, यहाँ पर ग्रुप्स लिखा हुआ है, नीचे साइलेंस अननोन कॉलर लिखा हुआ है और उसके नीचे लिखा है ब्लॉक कॉन्टैक्ट्स। ब्लॉक कॉन्टैक्ट मतलब आप समझ सकते हैं कि जिसको आप ब्लॉक किया है, जिस पर्सन को आप ब्लॉक किया है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा, ठीक है। अब ऊपर क्या है, साइलेंस अननोन कॉलर्स, ये जो ऑप्शन है हाल ही में आया है WhatsApp के अंदर, ये आप देख सकते हैं। इसको मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं साइलेंस अननोन कॉलर्स। इसका मतलब है अगर आपके पास कोई भी अननोन नंबर से कॉलिंग आता है WhatsApp के अंदर, तब अगर आप इसको ऑन रखेंगे तो आपके पास वो कॉल नहीं आएगा, ठीक है। आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं यहाँ पर आपको कॉल आया हुआ है। तो ये एक ऑप्शन बहुत बढ़िया ऑप्शन है साइलेंस अननोन कॉलर्स, जो कहीं अनजान व्यक्ति ने आपको कॉल किया या फिर कभी-कभी क्या होता है कोई अनजान व्यक्ति ने आपको कॉल करके ब्लैकमेल करता है या फिर कोई स्कैम करने की कोशिश करता है, तब यहाँ पर ये चीज़ काम आता है। तो आपको ये ऑन रखना है, ठीक है, आपको जरूरी है ये करना। तो इसके बाद क्या है, बैक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको ऊपर दिखाई देगा ग्रुप्स। अब ग्रुप्स में क्या है, मैं क्लिक कर लेता हूँ पहले। क्लिक करने के बाद अभी ऊपर लिखा हुआ है who can add me to groups। आप यहाँ पर समझ लीजिए आपको कौन ग्रुप में ऐड कर सकता है। एवरीवन मतलब कोई भी आपको एरे गैरे कोई भी आपको ऐड कर सकता है, कोई कहीं भी ग्रुप में, कौन सा भी ग्रुप में, चाहे आप उसको उसके नंबर आपके मोबाइल पे सेव हो या ना हो, ठीक है, आपके कॉन्टैक्ट में हो या ना हो। अगर आप इसको माय कॉन्टैक्ट कर दे, मतलब आपके मोबाइल पे जो नंबर सेव है सिर्फ वही आपको कोई भी ग्रुप में ऐड कर सकता है, ठीक है। अब ये आप समझ गए। अब नीचे देख सकते हैं आप माय कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, तो यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के अंदर जो भी नंबर सेव है वहां से आप तो कोई भी कॉन्टैक्ट अगर आप सिलेक्ट कर लेंगे तो सिलेक्ट करने के बाद सिर्फ वही आपको कोई भी ग्रुप में ऐड कर सकता है। तो ये हो गया आपका हु कैन कॉन्टैक्ट यू, ठीक है। बैक कर लेता हूँ अभी। तो आप ये देख लिया आपने आपकी जो Privacy checkup की हु कैन कॉन्टैक्ट यू ये हो चुका है। तो बैक कर लेता हूँ फिर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे कंट्रोल योर पर्सनल इन्फो। अब यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफाइल फोटो, तो मैं प्रोफाइल फोटो को क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है who can see my profile photo. तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि कोई भी मेरा फोटो देख सकता है, मतलब एवरीवन, मतलब कोई भी मेरा प्रोफाइल फोटो देख सकता है। लेकिन अगर आप इसको क्लिक करेंगे माई कॉन्टैक्ट्स, तो इसका मतलब अगर आपके मोबाइल पे उसकी नंबर सेव है तब वही पर्सन आपके प्रोफाइल फोटो को देख सकता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, तो जैसे कि मैं इसको क्लिक करता हूँ, करने के बाद कोई भी एक कॉन्टैक्ट लीजिए, ले लिया, ये आपका प्रोफाइल फोटो देख सकता है, बाकी कोई भी आपका प्रोफाइल पिक्चर देख नहीं सकता। तो इसको बैक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं नो बॉडी, तो ये नो बॉडी अगर क्लिक करेंगे, कोई भी, चाहे आपके मोबाइल के अंदर उसकी नंबर सेव हो या ना हो, ठीक है, कोई भी आपके प्रोफाइल फोटो देख नहीं सकता, ठीक है। अब इसको मैं माई कॉन्टैक्ट कर लेता हूँ, बैक कर लेता हूँ। अब बैक करने के बाद यहाँ पर आप समझ सकते हैं लास्ट सीन एंड ऑनलाइन, ये सेटिंग पहले आ चुका था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रीड रिसिप्ट, ये शायद आप समझते होंगे, तो ये मैं बता नहीं रहा हूँ, तो बैक कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं जो चीज़ मेन चीज़ें है मैं वही दिखाने वाला हूँ, सब कुछ मैं दिखा नहीं रहा हूँ। तो आप फाइनली मेन सेटिंग आपको यहाँ पर दिखाई देगा add more protection to your account, just आपको इसको क्लिक करना है और ये फाइनल privacy सेटिंग है जो आपको जरूरी करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा फिंगरप्रिंट लॉक, तो ये आपको पता है फिंगरप्रिंट लॉक आप कर सकते हैं, यहाँ पर इनेबल करके आप फिंगरप्रिंट देके आप लॉक कर सकते हैं। तो मैं इसको बैक कर लेता हूँ अभी, ठीक है। नीचे आप देख सकते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन, इसको आप जरूर करना चाहिए आपको। तो टू स्टेप वेरिफिकेशन कैसे करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं, टू स्टेप वेरिफिकेशन नीचे टर्न ऑन लिखा हुआ है, जस्ट आपको उसको क्लिक कर देना है। यहाँ पर कोई भी सिक्स डिजिट पिन कोड आप डाल दीजिए, तो मैं पिन कोड डाल दे रहा हूँ। दोबारा फिर से आपको जो सिक्स डिजिट पिन कोड आपने डाला है पहले, वही डिजिट पिन कोड आप यहाँ पर डाल दीजिए। तो नेक्स्ट देख सकते हैं आप add an email so you can reset your pin if you forget it. अगर आप यहाँ पर कोई भी ईमेल आईडी डाल देंगे तो ये सिक्स डिजिट की पिन कोड अगर भूल गए हैं तो तब उस मेल आईडी के जरिए से आप रिसेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक मेल आईडी दे देता हूँ। तो मेल आईडी देने के बाद इसको नेक्स्ट कर लेते हैं। तो मेल आईडी को फिर से कंफर्म देना है, फिर से वही मेल आईडी आपको यहाँ पर डालना है। तो इसके बाद आपको दिखाई देगा save button, just save button पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद देख सकता है two step verification has been turn on. और टू स्टेप वेरिफिकेशन करने के बाद आप जब भी WhatsApp को ओपन करेंगे तब भी फिर से आपको ये छह डिजिट आपको डालना है। जैसे ऐप लॉक में रहते हैं आपका ऐप लॉक एप्लीकेशन लॉक के अंदर, जैसे आप पिन कोड डालते हैं उस, उसके बाद आपके जो एप्लीकेशन ओपन होता है, यहाँ पर भी सेम है। यहाँ पर आपके जो two step verification code pin code है यहाँ पर आपको डालना है और डालने के बाद आपकी WhatsApp ओपन हो जाएगा। तो फाइनली मेरा जो WhatsApp है सेफ हो चुका है और सिक्योर हो चुका है। आप भी सिक्योर हो जाइए और सेफ हो जाइए, सेफ रखिए आपकी जो WhatsApp है या फिर आपकी जो बैंक अकाउंट की जो भी डिटेल्स इसके अंदर डाला हुआ है वो आपके सेफ रहेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो पूरी देखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बाय बाय।